नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्रीय कर्मचारियों को मोदी सरकार ने नवरात्रि के मौके पर दिवाली का बड़ा तोहफा दिया है। बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में करीब 30 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को विजयदशमी से पहले दिवाली का बोनस देने का फैसला लिया गया। बता दें कि सबसे बड़ी बात यह है कि दिवाली का यह बोनस केंद्रीय कर्मचारी के खाते में डायरेक्ट डीबीटी के जरिए तुरंत भेज दिया जाएगा। बंगाल की खाड़ी में बार बार निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, इस कारण हवा का रुख नहीं बदल पा रहा है। बता दें कि हवा का रुख नहीं बदलने के कारण मानसून की वापसी नहीं हो रही थी। अब वापसी के संकेत मिलने लगे हैं। दो से तीन दिन में मानसून झारखंड से वापस हो सकता है। झारखंड में आमतौर पर मानसून की वापसी अक्टूबर के दूसरे सप्ताह तक हो जाती है, लेकिन इस बार 22 से 23 अक्टूबर के बाद ही मानसून की वापसी की उम्मीद है। झारखंड पुलिस की ओर से बुधवार को झारखंड सशस्त्र पुलिस बल जयपवन में पुलिस संस्मरण दिवस मनाया गया। डीजीपी एमवी राव ने जयपवन में स्थित शहीद स्थल पर श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने शहादत देने वाले पुलिस पदाधिकारी एवं जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि जिन पुलिस कर्मियों ने अपने सेवा के दौरान बलिदान दिया है, आज उनसे प्रेरणा लेने का दिन है। महिला सुरक्षा के लिए सभी जिलों में जारी हुआ व्हाट्सएप नंबर। राज्य में नाबालिगों और महिलाओं की सुरक्षा के लिए सभी जिलों में व्हाट्सएप नंबर जारी कर दिए गए हैं। प्रभारी डीजीपी एमवी राव के आदेश के बाद सभी जिलों में नोडल पदाधिकारी भी बनाए गए हैं। डीएसपी व इंस्पेक्टर स्तर के अधिकारियों के पास ये नंबर रहेंगे। बता दें कि महिलाएं 24 घंटे इन नंबरों पर शिकायत कर सकेंगी। सभी जिला नोडल पदाधिकारी का मोबाइल नंबर इस प्रकार है। रांची निन्यानवे जीरो उनसठ छत्तीस चार सौ नब्बे, खूंटी बानवे संतानवे सतासी चौरासी चौवन, लोहरदगा तिरासी चालीस संतावन चौहत्तर सोलह। शेष जिलों का नोडल पदाधिकारियों का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर लें। झारखंड के एक लाख एक हजार टेट पास अभ्यर्थियों को मिल सकता है मौका। शिक्षक पात्रता परीक्षा पास अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट की मान्यता आजीवन मिली तो राज्य के एक लाख एक हजार टेट पास अभ्यर्थियों को फायदा मिलेगा। बता दें कि राज्य में 2013 में टेट पास अड़तालीस हजार नौ सौ सोलह अभ्यर्थी, जबकि 2016 में तिरपन हजार अभ्यर्थी के सर्टिफिकेट की मान्यता आजीवन हो जाएगी। रांची से खुलने वाली चार पैसेंजर ट्रेनें एक्सप्रेस में बदली। रेलवे बोर्ड ने रांची रेल मंडल की चार पैसेंजर ट्रेनों को एक्सप्रेस में तब्दील करने की सूचना जारी कर दी है। इसमें Hatia Tata passenger, Hatia Bardhaman passenger, Hatia Jharsuguda passenger और हटिया खड़गपुर पैसेंजर शामिल हैं।
हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामला में सरकार और जेएसएससी को जवाब दाखिल करने का निर्देश। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में बुधवार को हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार व जेएसएससी से जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई 10 दिसंबर को होगी। इस संबंध में नीलम कुमारी ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। सुनवाई के दौरान कहा गया कि हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति के विज्ञापन में उन्होंने आवेदन किया था। सफल होने के बाद जेएसएससी ने नियुक्ति की अनुशंसा कर दी है। सर्दी के मौसम में संक्रमण की दूसरी लहर से इनकार नहीं किया जा सकता। देश में पिछले तीन सप्ताह में कोरोना वायरस संक्रमण के नए मामले और इसमें होने वाली मौत में कमी आई है और अधिकतर राज्यों में संक्रमण का प्रसार स्थिर हुआ है। नीति आयोग के सदस्य वीके पॉल ने रविवार को यह बात कही, लेकिन उन्होंने सर्दी के मौसम में संक्रमण की दूसरी लहर की आशंका से इनकार नहीं किया है। चाईबासा में पीपीई किट खरीद में फर्जीवाड़े मामले की होगी जांच, डीसी। कोरोना काल में पश्चिमी सिंहभूम जिले के सदर अस्पताल चाईबासा में पीपीई किट की खरीदारी में फर्जीवाड़ा से संबंधित खबर प्रकाशित होने के बाद जिले के डीसी अरवा राजकमल ने मामले को गंभीरता से लिया है। इसके साथ ही डीसी ने गोपनीय शाखा से पत्र निर्गत करते हुए फर्जीवाड़े से संबंधित जांच का आदेश दे दिया है। रघुवर दास के खिलाफ झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर। झारखंड की वर्तमान सरकार पर आपत्तिजनक टिप्पणी करके एक बार फिर विवादों के घेरे में आए प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास की मुश्किलें बढ़ सकती है। उनके कार्यकाल में उद्योगपतियों को आकर्षित करने के लिए आयोजित मोमेंटम झारखंड में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए झारखंड हाईकोर्ट में एक बार फिर से जनहित याचिका दायर हुई है। झारखंड में छह सौ सैंतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ तिरसठ, बोकारो इकसठ, देवघर चालीस, धनबाद तिरपन, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम संतानवे, गढ़वा सात, गिरिडीह एक, गोड्डा व गुमला से छः छः, हजारीबाग बाईस, जामताड़ा चौंतीस, खूंटी छः, कोडरमा ग्यारह, लातेहार चार, लोहरदगा सैंतालीस, पाकुड़ दो, पलामू नौ, रामगढ़ दस, साहिबगंज सात, सरायकेला सत्रह, सिमडेगा नौ व पश्चिमी सिंहभूम से इकतीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अंठानबे हजार इकसठ है, जबकि इक्यानवे हजार चार लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ इक्यावन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सतहत्तर लाख पाँच हजार एक सौ अंठावन है, जबकि अड़सठ लाख इकहत्तर हजार आठ सौ पंचानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख सोलह हजार छः सौ तिरपन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छप्पन हजार मिले हैं, जबकि उनासी हजार तीन सौ बयालीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। बुधवार को दो मरीज की मौत हो गई, जो जमशेदपुर और रामगढ़ के हैं। बुधवार को छह सौ उन्नीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में इस समय कुल एक्टिव केस बासठ सौ छः हैं, जो इस प्रकार हैं। रांची इक्कीस सौ बाईस, पूर्वी सिंहभूम तेरह सौ अड़तीस, धनबाद तीन सौ इक्यासी, गिरिडीह सड़सठ, बोकारो तीन सौ पचपन, चतरा छप्पन, देवघर अंठानवे, दुमका एक सौ छः, गढ़वा अड़सठ, गोड्डा तिरपन, गुमला एक सौ उनसठ, हजारीबाग एक सौ छियालीस, जामताड़ा तिरानवे, खूंटी एक सौ इकतीस, कोडरमा एक सौ तिरासी, लातेहार चौरासी, लोहरदगा अड़सठ, पाकुड़ चौवालीस, पलामू चौवालीस, रामगढ़ एक सौ छप्पन, साहेबगंज चौवन, सरायकेला दो सौ तिहत्तर, सिमडेगा एक सौ पंद्रह।
मुख्यमंत्री hemant Soren को पुलिस महानिदेशक एमवी राव और स्पेशल ब्रांच के अपर पुलिस महानिदेशक एम एल मीना ने पुलिस संस्मरण दिवस के मौके पर पुलिस झंडा प्रदान किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने शहीद पुलिस जवानों को नमन करते हुए कहा कि आज का यह दिन शहीद जवानों को समर्पित है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि देश और राज्य की रक्षा के लिए शहादत देने वाले वीर जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। ऐसे वीर जवानों को सम्मान देकर हम खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता रघुवर दास ने राज्य की सत्तारूढ़ पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा एवं उसके मुखिया के परिवार पर करारा हमला किया है। विधानसभा में तब की मुख्य विपक्षी पार्टी को मिर्ची लगी कहने वाले तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास ने फिर कहा है कि मिर्ची लगी, अब सत्तारूढ़ दल को वही बात कही है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय उपाध्यक्ष ने कहा, झामुमो नेता को एक शब्द पर मिर्ची लग गई है, इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कैसे दोषी हो सकता हूँ। आपराधिक मामला दायर करने के लिए शपथ पत्र की वैधता 21 दिन। हाई कोर्ट में आपराधिक मामला दायर करने के लिए दिए जाने वाले शपथ पत्र की वैधता अब 21 दिनों तक रहेगी। इस तरह के मामला दायर करने के लिए पहले पैरवीकार को एक शपथ पत्र दाखिल करना पड़ता है। शपथ पत्र के माध्यम से संबंधित व्यक्ति के संबंध में पूरी जानकारी रखने की बात कहता है। बता दें कि अभी पैरवीकार की ओर से शपथ पत्र दाखिल किए जाने के लिए सात दिनों के अंदर ही दायर याचिका की जा सकती है। सात दिनों की वैधता पार होने के बाद शपथ पत्र की वैधता समाप्त हो जाती थी। भाजपा ठगों की पार्टी बंधु तिर्की। बेरमो विधानसभा का चुनाव प्रचार शुरू हो गया है। बंधु तिर्की ने बेरमो विधानसभा क्षेत्र की जनता से मिलकर सघन जनसंपर्क अभियान चलाया। उन्होंने कहा कि भाजपा ठगों की पार्टी है, बस झूठे वादे कर जनता को बरगलाने का काम करती है, उनके झांसे में जनता को नहीं आना है। विधायक बंधु तिर्की कांग्रेस प्रत्याशी कुमार जयमंगल के पक्ष में सभी को मतदान करने की अपील की है। रांची में आज मनेगा सेल्फी our. रांची जिला प्रशासन की ओर से मास्क को बढ़ावा देने के लिए एक विशेष पहल की गई है। प्रशासन लोगों से सोशल मीडिया पर अपनी मास्क वाली सेल्फी अपलोड करने के लिए कह रहा है। इसमें श्रेष्ठ सेल्फी को सम्मानित भी किया जा रहा है। बता दें कि इसी के तहत गुरुवार को सेल्फी आवर मनाया जाएगा। इसके लिए सुबह ग्यारह बजे से बारह बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। पचास वर्ष से अधिक उम्र के कैदियों को जमानत देने की मांग। कैदियों की संख्या अधिक होने के कारण जेल में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं होने और संक्रमण फैलने की आशंका के कारण 50 साल से अधिक उम्र के कैदियों को जमानत पर रिहा करने का आग्रह सरकार की उच्च स्तरीय कमेटी से किया गया है। झारखंड हाई कोर्ट के निर्देश पर अधिवक्ता शैलेश पोद्दार ने सरकार की उच्च स्तरीय कमेटी के पास आवेदन दिया है।
झारखंड की कई जेलों में छापेमारी। झारखंड की कई जेलों में छापेमारी की गई। इस दौरान कहीं कुछ भी नहीं मिला तो कहीं आपत्तिजनक सामान बरामद हुए। रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में मंगलवार की देर रात छापेमारी की गई। जेल में छापेमारी की सूचना के बाद कैदियों के बीच हड़कंप मच गया है। बता दें कि करीब तीन घंटे तक छापेमारी करने के बाद पुलिस को खाली हाथ जेल परिसर से बाहर लौटना पड़ा। खबर है कि जेल से कैदी मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि छापेमारी में किसी तरह का कोई भी मोबाइल फोन बरामद नहीं किया जा सका। कोडरमा में इंस्पेक्टर ने लड़की को मारी थप्पड़, मुख्यमंत्री ने कार्रवाई के दिए आदेश। कोडरमा में पदस्थापित पुलिस इंस्पेक्टर राम नारायण ठाकुर अपने कृत्यों को लेकर एक बार फिर विवादों में हैं। पिछले दिनों डोमचांच में वाहन चेकिंग के दौरान एक नाबालिग लड़की को थप्पड़ मारने का मामला धीरे धीरे तूल पकड़ते जा रहा है। बता दें कि मामले की जानकारी कुछ लोगों द्वारा मुख्यमंत्री hemant Soren को ट्वीट पर दिए जाने के बाद इसकी मुश्किलें बढ़ गई है। मामले में hemant Soren ने पुलिस मुख्यालय व कोडरमा के पुलिस अधीक्षक को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। आपत्तिजनक फोटो वायरल मामले की होगी एसआईटी जांच, एसपी। हजारीबाग के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बोचो गांव की युवती का आपत्तिजनक फोटो वायरल करने एवं पुलिस द्वारा इस मामले में कार्रवाई नहीं किए जाने के पूरे मामले की तहकीकात विशेष जांच टीम करेगी। एसपी कार्तिक एस ने बुधवार को पत्रकार वार्ता में कहा कि एसआईटी युवती द्वारा थाना में शिकायत किए जाने के बाद भी पुलिस द्वारा कार्रवाई नहीं किए जाने के आरोप की भी जांच की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस एसआईटी का नेतृत्व सदर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कमल किशोर को सौंपा गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.